Namaskar Dosto, क्या हालचाल है? आगे हूं एक और नई वीडियो के साथ में। दोस्तों आपका सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग वाला एक ही सवाल कि sir lazypay to bank account किस तरीके से ट्रांसफर करें, क्योंकि पहले आप komparify application use करते थे, वहां पे आप गोल्ड बाय करके सेल करते थे, लेकिन फिलहाल वो बंद हो चुका है। लेकिन आपके जो भी सवाल होते हैं, उनका जो भी आपकी प्रॉब्लम होती है, सारे प्रॉब्लम की सॉल्यूशन मैं निकाल ही देता हूं। तो आज आपको इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि lazypay to bank account किस तरीके से ट्रांसफर करें। हो सकता है ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो तो दो पार्ट में बनाऊंगा lazypay to bank account transfer करने के लिए। Namaskar Dosto, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं TECH WorldWide channel. Video करते हैं शुरू।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और नई वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन दबाएं।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि lazypay to bank account transfer करना है, और ये जो ट्रिक बताने वाला हूँ पूरे यूट्यूब पे आपको कहीं पे भी नहीं मिलने वाली है। अगर ये आपके लिए परफेक्ट वीडियो हो जाती है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइबर मेरा बहुत ज़्यादा हौसला बढ़ाता है। कोई भी परेशानी दिक्कत है कमेंट आप कर देना, आपको ज़रूर से मैं हेल्प करूंगा। इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ज़रूर से रिप्लाई आपको करूंगा। थोड़ा सा यहाँ पे जो process है वो ट्रिकी है, यानी कि सीधा process नहीं है, टेढ़ा मेढ़ा process है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और अब वीडियो को करते हैं शुरू और चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। तो दोस्तों थोड़ी सी वीडियो लंबी है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर थोड़ा सा अगर गलत process हो गया तो आपका पैसा कहीं ना कहीं फंस सकता है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे मैं lazypay ओपन करके आपको मैं बता देता हूँ कि कितना अमाउंट है। तो तीन हज़ार छः सौ बानवे रुपये मेरी lazypay के अकाउंट में ये पड़ा हुआ है। अब इस बैलेंस को मैं एक एज ए डेमो करके आपको मैं दिखाने वाला हूँ किस तरीके से आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पे जो एप्लीकेशन यूज़ करने वाले हैं वो है komparify। ये आपको एप्लीकेशन जो है वो प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन से दे दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक होगी वहाँ से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद में आपको सिंपली आपका जो भी नंबर है उससे आपको सिंपली रजिस्टर कर लेना है और आपको ईमेल एड्रेस डाल के यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है और ये आपका साइन अप हो जाएगा। ठीक है, आपका अकाउंट नहीं बना हुआ है तो ये process आप कर लेना, बहुत ही ईजी process है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस खुल जाएगा इस komparify का। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा लोड होने में। तो दोस्तों अगर साथ ही साथ एक और इन्फॉर्मेशन आपको देता हूँ कि अगर आप बजाज ईएमआई कार्ड से भी Bank account में पैसा ट्रांसफ़र करना चाह रहे हैं तो वो भी पॉसिबल है। आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दे दूंगा, वहाँ पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मोबीक्विक से Bank account में तुरंत आपको पैसा चाहिए तो वो भी आपको ट्रांसफ़र करके दे दूंगा, आपको इंस्टेंटली Bank account में पैसा मिल जाएगा। और दोस्तों अगर कोई भी दिक्कत परेशानी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी हो सके उतनी हेल्प ज़रूर से करूँगा। दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरीके से komparify आपके सामने खुल के आ जाएगा, जैसा कि आप process देख रहे हैं। आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपका komparify का मिल जाएगा।
दोस्तों यहाँ पे सिंपली क्या करना है, हम पहले जो प्रोसेस करते थे lazypay से हम अपना गोल्ड बाय करते थे, फिर गोल्ड बाय करके उसको सेल करते थे, फिर 48 आवर्स में हमारे Bank account में आता था। तो अभी ऐसा प्रोसेस नहीं है, आपको ये जो प्रोसेस मैं दिखाने वाला हूँ वो इंस्टेंटली आ जाता है। तो फिलहाल तो एक बार तो मैं आपको बता देता हूँ कि गोल्ड बाय का ऑप्शन आ रहा है कि नहीं आ रहा है lazypay से। तो lazypay का ऑप्शन हम एक बार चेक कर लेते हैं, अगर आता है तो फिर यही प्रोसेस करेंगे, अगर नहीं आता है तो फिर एक और ट्रिक है वो अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं lazypay का ऑप्शन कहीं पे भी नहीं आ रहा है। अब lazypay को Bank account में किस तरीके से ट्रांसफ़र करना है, इसलिए मैं कह रहा हूँ बार बार कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि आपका जो पैसा है वो फंसना नहीं चाहिए, आपको Bank account में चाहिए। इसीलिए आपको मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। दोस्तों अभी सिंपली आपको क्या करना है, यूजेज और रिचार्ज, तो रिचार्ज वाला जो सेक्शन है उसमें आपको चले जाना है और आपको स्वाइप करना है। ये बहुत सारे आपको ऑप्शन इस तरीके से मिल जाएंगे, तो उसमें आपको सेलेक्ट कर लेना है फास्टैग। जैसे ही आप फास्टैग सर्च करोगे मतलब आपको मिल जाएगा यहाँ पे, और आपको यहाँ पे व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर पूछेगा। अब आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो भी आपका फास्टैग वाला नंबर है वो आपको नहीं डालना है। अगर आपके पास में कोई गाड़ी है और उसका फास्टैग वाला नंबर है तो वो आप मत डालना, डालोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, वो आपके पेटीएम का अगर होगा तो पेटीएम के वॉलेट में चला जाएगा। अगर आपके पास में फास्टैग का नहीं है तो आप कोई भी ऐसा नंबर डालना जो फास्टैग से रजिस्टर नहीं हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पेटीएम पेमेंट बैंक का जो फास्टैग है वो सेलेक्ट कर लिया और ऊपर मेरा खुद का जो नंबर है वही मैंने डाला है। और यहाँ पे और नंबर पूछ रहा है कि फास्टैग का नंबर कौन सा रजिस्टर है, तो आप कौन सा भी नंबर डाल देना, आप चाहें तो अपने सिस्टर ब्रदर मदर किसी का भी डाल देना जो फास्टैग से रजिस्टर ना हो। आपको क्या करना है, फिर रिचार्ज के ऊपर चले जाना है। यहाँ पे दो सौ रुपये में करके बता रहा हूँ, तो दो सौ रुपये का मुझे पाँच रुपये चार्ज लग रहा है टेक्नोलॉजी फीस, यानी कि हो सकता है कोई फीस ले रहा हो, तो दो सौ पाँच रुपये हमारे lazypay से कटने वाले हैं। और आप जैसे नीचे स्वाइप करोगे आपको lazypay का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है, इस जो lazypay का ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे आपको यहाँ पे जो भी lazypay का रजिस्टर नंबर है वो आपको एंटर कर लेना है। तो वही वाला नंबर डाल रहा हूँ जो मेरा रजिस्टर है, और यहाँ पे मैं वेट कर लेता हूँ ओटीपी का। ओटीपी ऊपर की तरफ आ गया है ज़ीरो एट वन फाइव, तो यहाँ पे मैं zero eight one five O T P enter कर लेता हूँ प्रोसेस करने के लिए, और यहाँ पे वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे जो पैसा है वो हमारे जो lazypay के अंदर से कट जाएगा दो सौ पाँच रुपये। और यहाँ पे दो सौ रुपये करके बता रहा हूँ, पाँच रुपये जो चार्जेस ले रहा है वो komparify ले रहा है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग हो रहा है और यहाँ पे पेमेंट ट्रांजैक्शन फेल्ड हो गया है, और ये हमको फेल्ड ही करना था। आपके lazypay से पैसा कट जाएगा और जो पैसा आपका जो ट्रांजैक्शन होगा lazypay का वो आपका इसमें जो कॉइन होंगे, यानी कि जो रिचार्ज पॉइंट होंगे उस पॉइंट में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो अभी दो सौ पाँच रुपये जो हमारे komparify में आ चुके हैं वो कहाँ पे आएंगे, कहाँ से आपको क्या करना है वो आगे चल के मैं बताऊंगा। तो ये जो ट्रांजैक्शन है उसको फेल्ड होना ज़रूरी है। फेल्ड हो गया तो बहुत बढ़िया है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जो फास्टैग का जो नंबर होगा वो रजिस्टर वाला नंबर नहीं डालना है, जो फास्टैग का नंबर नहीं है वही आपको डालना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन था वो हमारा फेल्ड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, ऊपर थ्री डॉट मिल जाएंगे, वहाँ पे जाने के बाद में आपको रिचार्ज पॉइंट में जाना है। अब यहाँ पे रिचार्ज पॉइंट में गया तो यहाँ पे दो सौ ग्यारह रुपये हो गए, क्योंकि यहाँ पे छः रुपये कुछ मेरे ऑलरेडी यहाँ पे रिचार्ज पॉइंट में पड़ा था इसमें komparify में, तो अभी दो सौ पाँच रुपये ऐड हो चुके हैं। ऐसा करके हमारे टोटल हो गए हैं दो सौ ग्यारह रुपये। अब क्या करना है, ये दो सौ ग्यारह रुपये हमारे पास में आ चुके हैं। जो इसकी एक्सपायरी डेट हो वो है एक साल छः या आठ महीने की होगी। तो यहाँ पे आपको इतना प्रोसेस कर लेना। उसके बाद में क्या करना है, अब खास इंपॉर्टेंट प्रोसेस अब आपको मैं बताता हूँ। यहाँ पे वैसे जैसे फास्टैग आपने सेलेक्ट किया था वहीं पे आपको एक शॉपिंग का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। शॉपिंग वाले ऑप्शन में जाना है और रिसिपेंट नंबर आपका ऑलरेडी आपका जो नंबर रजिस्टर होगा आपके komparify वाला वो नंबर यहाँ पे आपको दिख जाएगा। साथ ही साथ ऑपरेटर में amazon पे ई गिफ्ट कार्ड ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पे सेलेक्ट मिलेगा। कितने रुपए का करना है तो दो सौ रुपये अभी फ़िलहाल कर रहा हूँ, तो वैल्यू में डाल रहा हूँ जो हमारे lazypay का रिचार्ज पॉइंट है। और यहाँ पे जो ईमेल एड्रेस डालोगे वो आपके अमेज़ोन जो ईमेल आईडी आप रजिस्टर कर रखी है अमेज़ोन की, वही वाली ईमेल आईडी आपको यहाँ पे डालनी है। ठीक है दोस्तों, ईमेल आईडी कौन सी डालनी है वापस बता देता हूँ, जो अमेज़ोन पे आपकी रजिस्टर है। जैसे ही मैं ईमेल आईडी डालने के बाद मैं प्रोसेस करता हूँ तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा ऑप्शन रिचार्ज पॉइंट। तो आपको पैसा किससे काटना है, तो हमें पैसा काटना है रिचार्ज पॉइंट से। यहाँ पे दो रुपये का और चार्ज एडिशनल हमको लग रहा है। तो रिचार्ज पॉइंट के ऊपर जैसे मैं क्लिक करूँगा दो सौ दो रुपये यहाँ पे कट जाएंगे हमारे रिचार्ज पॉइंट से। और जो दो सौ दो रुपये का जो हमें, दो सौ रुपये का जो हमें अमेज़ोन गिफ्ट ई वाउचर मिलेगा वो आपको अमेज़ोन में जाके ऐड गिफ्ट कार्ड यानी कि ऐड गिफ्ट बैलेंस में आपको ऐड कर देना है। अब गिफ्ट कार्ड कब मिलेगा, तो आपको एक तो मैसेज के थ्रू मिल जाएगा, दूसरा आपको यहाँ पे komparify जो एप्लीकेशन है वहाँ पे भी आपको गिफ्ट कार्ड अमेज़ोन का जो कोड होगा वो आपको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास में दो तीन मैसेज आ गया कि lazypay से आपका इतना पैसा कट गया है और अमेज़ोन में भी अमेज़ोन का आपने गिफ्ट कार्ड जो है वो आपने खरीद लिया है। अब हम गिफ्ट कार्ड कहाँ से फाइंड करेंगे, तो ऊपर आपको चले जाना है, कुछ इस तरीके से ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पे एक और मैं आपको दिखा देता हूँ, ये भी आ गया है। देखो आपने जो ईमेल एड्रेस डाला था आपका अमेज़ोन रजिस्टर ईमेल एड्रेस, तो वहाँ पे भी आपको ईमेल एड्रेस पे भी आपको इसका जो गिफ्ट कोड है वो भी आपको मिल जाएगा। तो इसको बेसिकली आपको कॉपी करके आपको पेस्ट कर देना है अमेज़ोन में जाके। तो वो भी कहाँ से करना है वो मैं आपके आगे चल के इस वीडियो में बता दूंगा।
ठीक है, अभी मैं ऑर्डर के ऊपर जाता हूँ तो यहाँ पे भी आपको दिख जाएगा गेट वाउचर कोड में। तो गेट वाउचर कोड में गया तो यहाँ पे भी आपको जो वाउचर है अमेज़ोन गिफ्ट कार्ड का वो आप यहाँ से भी कॉपी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं सिंपली यहीं से कॉपी कर लेता हूँ आपके सामने। गेट वाउचर कोड पे जाओगे तो कुछ इस तरीके से खुल जाएगा और नीचे की तरफ आपको आ जाना है और जो गिफ्ट कार्ड नंबर है, जो इसका गिफ्ट कार्ड कोड है, उसको कॉपी कर लेना है। यहाँ पे आपको कॉपी का ऑप्शन आपको एक मिल जाएगा। ठीक है, कॉपी करने के लिए आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो सिंपली इसको क्या करना है, जो कोड है उसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में हम सीधा चलते हैं हमारे अमेज़ोन के अकाउंट में। यहाँ पे अमेज़ोन के अकाउंट में आ चुके हैं हम। यहाँ पे आपको क्या करना है, जो थ्री थ्री डॉट है आपको लेफ्ट हैंड साइड ऊपर कॉर्नर पे मिल जाएंगे, वहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है और आपको नीचे की तरफ आ जाना है, बिल्कुल नीचे की तरफ। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा add gift card to your balance. तो यहाँ पे हम ओके कर लेते हैं और जो हमने कोड कॉपी किया था वो यहाँ पे आपको सिंपली पेस्ट करके ऐड टू योर बैलेंस कर देना है। एक सौ चालीस रुपये ऑलरेडी पड़े हुए हैं मेरे और यहाँ पे मैं वापस से कर रहा हूँ ऐड टू योर बैलेंस. ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपके सामने लाइव प्रोसेस करके बता रहा हूँ। तो यहाँ पे हमारा क्या बता रहा है ये रिक्वेस्ट कोड, अगेन वापस कर लेते हैं, ये शायद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए दोस्तों, आपके सामने एक सौ चालीस रुपये पहले थे, दो सौ रुपये अभी ऐड हो गए, तो हमारा टोटल बैलेंस हो गया है तीन सौ चालीस रुपये। अब अमेज़न से पैसा बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करना है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, Amazon to bank account checkout कर लो।
तो दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी इसलिए मैं यहीं पे स्टॉप कर रहा हूं और आपका जो पैसा है वो lazypay से amazon में आपने ट्रांसफर कर लिया होगा। अब amazon to bank account कैसे ट्रांसफर करना है, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा वीडियो का, वहां पे जाके आप चेकआउट कर लेना। साथ ही साथ आपको स्क्रीन के ऊपर भी दिख जाएगा वीडियो, वहां पे भी आप क्लिक करके उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। amazon to bank account, वहां पे amazon to bank account में भी आपका पैसा तुरंत आपके Bank account में क्रेडिट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा lazypay to bank account. मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।